शुपालियादो जी अपने रोडशो निकाला है सेक्रों गाडियां है क्या चलना जंता है क्या चाहरी अभी मैंने देखा एक पैकेट आपको मिला क्या था पैकेट में सर देखे मजे फ्रोजाबाद के जंता ने मुझे यहां चुनाओ बुला करके लड़ाया तो यहां पर फ्रोजाबाद के लोग मुझे बोट भी दे रहे और नोट भी दे रहे तोसी से हम तुनाव लड़ा है वो जो लिफाफे में था वो नोट सा पीले पैकेट में हाँ जंदा है क्या लग रहा है फिरोजाबाद में राम गुपाल जी भी लड़ रहे है पूरा फिवर में लड़ रही है यहां चारो तरफ चावी चावी है और कोई निसान नहीं है और हम बहुत आगे हैं चावी बहुत आगे है अब यह दूसरे तीसरे चौछे पर जाने वाले यह सरक्षा लग रहा हो कि असली मुद्व से भटकाने की कोशिस की जा रही है आप विका पर हम सरकार में भी थे हमने पूरा कम बिदेश की जंता के लिए खासकर गाऊं करीब किसान के लिए और जो भी मेरे पास आया है मैंने उसे मेरा प्रियास रहा है उसकी बात को सुना है उसको एक काम भी किया है खाली हाथ नहीं जाने दिया है और जो प्रॉपेसर के साथ गया और तो अपमानित हो करके जाया है जो उम्मीदवार है यहां अच्छ है हमारे बतीजे हैं तो उनके पाथ कोई application ले करके गया अपनी समस्या ले करके गया तो वो बोलते थे कि पापा जाने पापा से पूछेंगे और पा पाने पहले तो किवार नहीं खुले और किवार खुले तो वो आदमी दखके मार के वहां से भगाया गया और अपमानित हो करके आया है तो इसलिए फिरोजाबाद के लोगों ने हमें बुलाया चुनाव लड़ाया और यहां का चुनाव फिरोजाबाद की जनता लड़ रह गटे हैं और यहां का पूरा फिरोज्वार हर बार्त हमें सब पिठील दलित और मुसलमान हमिस सभी प्रादरी के लोग बूंठ दे रहे ही सभी 6 reconsti तूट गए और हैं तक कि सभी दलों के लोग भी हमेसा वर सपोर्ट कर रहे हैं तो यह नहीं मिला है है उनको चनौती में लिए और इसलिए यहां पे चनौत में वह फिरोजाबा से जुनाव लड़ रहे हैं इनका साफ तोर पर मानना है कि जिस तरह से जंता भीड़ पीचे उमर रही है लोग इनके साथ इनको समर्सन दे रहे हैं इनका विजय निश्चित है कैमरामेन अनल भार पर इंडिया फुर्वजाबाद